आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Ks birds update. अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं मेडिसिन की, जो कि vimeral और जिसे vimeral भी कहते हैं, ठीक है। ये इंडिया की मेडिसिन है, यहाँ पाकिस्तान में भी अवेलेबल है, क्योंकि मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स ने स्पेशली कराची से जो है परचेज़ की है, ठीक है। ये वीडियो मैं रिक्वेस्ट पे बना रही हूँ, ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, क्योंकि यहाँ पर यानी पाकिस्तान में जो है मियालिक मेडिसिन, इसके अलावा कैल्शियम पी सिरप और इसके अलावा कैल्शियम लिक्विड, इस तरह की मेडिसिन ईजिली मिल जाती हैं, मगर ये मेडिसिन इंडिया में जो है वो अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो ये मेडिसिन यहाँ पाकिस्तान में भी मुमकिन है मिल जाए, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि मेरे सब्सक्राइबर्स ने ली है, मगर इंडिया में जो है इजीली मिल जाएगी। इसका तरीक़ेकार क्या है, क्या क्या बेनिफिट्स हैं, कौन से birds को यूज़ करवानी है, यूज़ करवाने का तरीका क्या है, तमाम डिटेल आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अच्छा, इसमें जो है विटामिन B12 मौजूद है, साथ ही जो है VITAMIN D3 है, VITAMIN A है और इसके अलावा VITAMIN E है। अगर हम विटामिन B12 और VITAMIN E की बात करें तो ये अनफर्टिलिटी में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। जिन birds के अंडे जो है वो अनफर्टाइल आते हैं तो इससे अनफर्टिलिटी का इशू भी ख़त्म हो जाता है। यानी एक मेडिसिन से, एक मेडिसिन में जो है कितनी सारी खसूसियत मौजूद हैं, जो कि अगर हम एक multivitamins ये देंगे तो मेरे ख़्याल में birds को जल्दी ब्रीड पे लाने के लिए काफ़ी है, अनफर्टिलिटी का जो इशू आता है उसके लिए काफ़ी है। और इसके अलावा VITAMIN D3 जो कि हम कैल्शियम देते हैं तो उसको हज़म करने में भी काफ़ी मदद देता है VITAMIN D3, ठीक है। तो ये मेडिसिन काफ़ी अच्छी है, इसके इस्तेमाल से birds जल्दी ब्रीड पर आ जाता है, अनफर्टिलिटी का इशू ख़त्म होता है और जोड़ा जो है वो जल्दी लग जाता है। इसको देने का तरीका भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ये ऐसे birds को दी जा सकती है जिसमें जो है अगर जोड़ा ब्रीड नहीं कर रहा या मीटिंग कर रहा है, अंडे नहीं दे रहा, ठीक है, ऐसे birds को दिया जा सकता है। जब तक आप birds को दें, जब तक चिक्स बॉक्स में ना आ जाएं, ठीक है। बॉक्स में जब चिक्स आ जाएंगे उस टाइम पे हम ये मेडिसिन रोक देंगे। इसको देने का तरीका इस तरह से है कि आपने हाफ़ लीटर पानी में तकरीबन छः से सात ड्रॉप्स डालने हैं, खूब अच्छे से हिलाना है। उसके बाद जो है इसको आप हफ़्ते में, शुरू में स्टार्टिंग में आप दस से पंद्रह दिन दे सकते हैं, ठीक है, डेली। उसके अलावा हफ़्ते में आप एक दिन दे सकते हैं पूरे breeding season, क्योंकि बहुत ज़्यादा multivitamins देने की वजह से birds में जो है वो इश्यूज़ आ सकते हैं, हड्डियों का मसला आ सकता है, ठीक है। तो इस वजह से हर चीज़ की, हर दवाई की एक मिकदार होती है, एक तरीक़ेकार होता है, उसी तरीके से इस्तेमाल करवाया जाए तो ज़्यादा बेहतर होता है। अच्छा, इसके अलावा birds में किसी तरह का इन्फेक्शन हो तो भी ये मेडिसिन दी जा सकती है, तो वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है उस प्रॉब्लम को ख़त्म करने में, यानी इन्फेक्शन ख़त्म करने में। इसके अलावा birds में अगर कोई प्रॉब्लम ऐसी है जैसे कि सोकरा की बीमारी है, ठीक है, जिसे सीप की प्रॉब्लम भी कहते हैं, तो multivitamins काफ़ी हद तक उसमें भी रिकवर करने में birds को काफ़ी हेल्प करती है। इसका तरीक़ेकार मैं आपको बताऊँ कि देखिए, आपने जैसे कि मैंने बताया दस से पंद्रह दिन देनी है तो आपने डेली बनानी है, क्योंकि अगर मेडिसिन को बना के रख दिया जाए तो उसकी तासीर जो है वो कम हो जाती है, यानी मेडिसिन उस तरह से असर नहीं करती जिस तरह से करना चाहिए, ठीक है। तो जब आपने जैसे 10 से 15 दिन डेली देना है या कोई भी मेडिसिन आपने हफ़्ते में डेली देनी है तो आप उसको डेली बनाएं, ठीक है। और वैसे भी ये हाफ़ लीटर पानी में बनेगी, हाफ़ लीटर पानी में तकरीबन छः से सात ड्रॉप्स डलेंगे, तो हाफ़ लीटर पानी मेरे ख़्याल में आपके सेटअप पर भी अगर कम बर्ड्स हैं तो वो डेली आप जो है पूरा कर देंगे। अगर इसी हिसाब से आप हाफ़ लीटर से भी आधा पानी लेते हैं तो उसी हिसाब से ड्रॉप्स कम कर दिएगा, तीन से चार ड्रॉप्स डाल दिएगा, ठीक है। मगर डेली बनाइएगा, इसकी तासीर जो है वरना कम हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि मेडिसिन बना के अगर रख दी जाए तो फिर वो इसमें जो है असर कम हो जाता है। अच्छा, इसके अलावा जो है बर्ड्स को कुछ घंटों तक प्यासा रखना है, यानी आप यूँ समझ लें कि अगर रात भर आप केज में से पानी निकाल देंगे तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। रात भर केज में से पानी निकाल कर, क्योंकि बर्ड्स पूरी रात के प्यासे होंगे तो वो अच्छी तरह से इस मेडिसिन को पिएंगे, उनकी बॉडी में जाएगी तो जल्दी रिकवर कर सकेंगे, जल्दी ब्रीड पे लगेंगे या जो भी इश्यूज़ उनके इन्फेक्शन वगैरह के हैं वो जल्द से जल्द ख़त्म होंगे। तो सुबह में जो है आपने इनके पानी के पॉट को अच्छी तरीके से धोना है, उसके बाद ये मेडिसिन वाला पानी देना है और सिर्फ दो घंटे के लिए लगा के रखना है, ठीक है, पूरा दिन के लिए लगा के नहीं रखना है, फिर उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के बैक्टीरिया वगैरह आ जाते हैं। तो बर्ड्स मेरे ख्याल में दो घंटे में पानी ख़त्म कर लेगा, क्योंकि जब पूरी रात का प्यासा होगा और अभी इतनी शदीद गर्मी हो रही है तो जब जो है अगर हम दो घंटे के लिए लगाते हैं तो वो पानी ईज़िली ख़त्म हो जाएगा। तो ये आप बजिस को, लव बर्ड्स को, तमाम बर्ड्स को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोगों पाकिस्तान में रहते हैं तो आप लोग बिल्कुल अपने शहर में जाके जहाँ पे परिंदों की मेडिसिन्स वगैरह मिलती हैं वहाँ जाके मालूम करें, आपको ईज़िली मिल जाएगी, ठीक है। तो आज की वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो थी जो कि मेरे इंडिया के सब्सक्राइबर्स थे, उम्मीद है उनको भी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा। Thanks for watching my video. Next video किसी टॉपिक पे मैं बनाऊँ आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें। और जो लोग मुझे कमेंट्स करते हैं, मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं, उनका मैं बहुत दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो मैं कोई बहुत ज़बरदस्त सी आप लोगों के लिए लेकर आने वाली हूँ, आप लोग मेरी वीडियो का इंतज़ार ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।